Himachal Pradesh में राज्यसभा चुनाव में क्रॉस वोटिंग करने वाले कांग्रेस के छह पूर्व विधायकों की पेंशन पर संकट मंडरा गया है। राज्य सरकार मंगलवार से शुरू हो रहे मानसून सत्र में हिमाचल विधानसभा सदस्य पूर्व एमएलए पेंशन संशोधन विधेयक लाने जा रही है। इसमें चौदहवीं विधानसभा के लिए दिसंबर 2022 में चुनकर आए छह विधायकों के एक साल के कार्यकाल को अवैध घोषित करने की तैयारी है। इससे पहले विधायकों की इस टर्म की पेंशन खत्म हो जाएगी। तीन निर्दलीय विधायकों की इस टर्म की पेंशन पर भी तलवार लटक सकती है। इसे लेकर सरकार जल्द ही अंतिम फैसला लेगी। नालागढ़ से KLThakur, देहरा से hosiyarsingh और हमीरपुर से आशीष शर्मा निर्दलीय चुनकर विधानसभा पहुंचे थे। इनमें से आशीष शर्मा उपचुनाव में जीते हैं, जबकि KLThakur और hosiyarsingh उपचुनाव हार गए हैं। इस बारे में कल हुई कैबिनेट मीटिंग में भी चर्चा हुई है। अब विधानसभा में संशोधन विधेयक लाकर सरकार इस दिशा में आगे बढ़ रही है। ऐसा हुआ तो गगरेट के पूर्व विधायक चैतन्य शर्मा और कुटलैहड़ के पूर्व विधायक देवेंद्र कुमार भुट्टो को सबसे बड़ा झटका होगा, क्योंकि दोनों पहली बार चुनकर विधानसभा पहुंचे थे। इससे दोनों की पूरे जीवन भर के लिए नब्बे हजार रुपए से ज्यादा की पेंशन लग गई थी। वहीं धर्मशाला से विधायक SudhirSharma, सुजानपुर से पूर्व विधायक RajinderRana, लाहौल स्पीति से पूर्व विधायक RaviThakur और बड़सर से इंद्रदत्त लखनपाल की इस टर्म की पेंशन रुक जाएगी। SudhirSharma को उनके चार टर्म, लखनपाल को तीन टर्म और RajinderRana को दो टर्म की पेंशन मिलती रहेगी। विधानसभा में विधेयक पारित होने पर इन विधायकों का चौदहवीं विधानसभा का कार्यकाल अवैध घोषित हो जाएगा। कांग्रेस इसे आसानी से पास भी करवा देगी, क्योंकि अड़सठ विधायकों वाली हिमाचल विधानसभा में कांग्रेस के पास चालीस विधायक हैं। इससे संशोधन बिल पास कराने में दिक्कत नहीं होगी। याद रहे कि प्रदेश में इसी साल सत्ताईस फरवरी को राज्यसभा चुनाव हुआ था। उसमें कांग्रेस के छह विधायकों ने क्रॉस वोट किया था। पार्टी ने दो बार पार्टी व्हिप का उल्लंघन किया। इसके बाद स्पीकर कुलदीप सिंह पठानिया ने इसे निष्कासित किया। अब इनकी सीटों पर दोबारा विधानसभा चुनाव हुए थे। छह में से चार पूर्व विधायक बीजेपी के टिकट पर चुनाव हार गए। धर्मशाला से SudhirSharma और बड़सर से इंद्रदत्त लखनपाल बीजेपी टिकट पर दोबारा जीतकर विधानसभा पहुंचे हैं।